छह चीजें रसोई में भूलकर भी नहीं रखनी चाहिए, वरना जीवन भर दरिद्रता में ही रह जाओगे। दोस्तों, रसोई पूरे घर का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा माना जाता है। रसोई सुख और समृद्धि का प्रतीक होता है, क्योंकि इस कमरे में साक्षात मां अन्नपूर्णा और देवी लक्ष्मी का वास होता है। हम सभी जानते हैं कि घर के लिए वास्तु की बहुत अहम भूमिका होती है। अगर घर का वास्तु सही हो तो सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और घर धन, वैभव व सुख समृद्धि से भरा होता है। इसलिए ये छह चीजें रसोई घर में भूलकर भी नहीं रखनी चाहिए, वरना जीवन भर दरिद्रता में ही रह जाओगे। तो चलिए बताते हैं उन छह चीजों के बारे में। पहली चीज, दवाइयाँ। वास्तुशास्त्र के अनुसार रसोई में भूलकर भी दवाइयाँ नहीं रखनी चाहिए। इसका प्रभाव घर के सदस्यों की सेहत पर पड़ता है और आपका खर्च भी अचानक से बढ़ने की संभावना बढ़ जाती है। दूसरा, गूंथा हुआ आटा। यदि आप भी रात में गूंदा हुआ आटा यानी बचा हुआ आटा फ्रिज में रख देती हैं और सुबह फिर से उसका इस्तेमाल करती हैं, तो आपको बता दें कि ये बात वास्तुशास्त्र के अनुसार बिल्कुल भी सही नहीं है। एक तो इसमें रात भर में लाखों प्रकार के बैक्टीरिया पनप जाते हैं, जो हमारे शरीर के स्वास्थ्य के लिए बहुत अधिक हानिकारक होते हैं और साथ ही इससे शनि और राहु का नकारात्मक प्रभाव हमारे घर पर पड़ता है, जिससे हमें बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। तीसरा, टूटे हुए और चटके हुए बर्तन। वास्तुशास्त्र के अनुसार ऐसे बर्तनों को घर में रखना ठीक नहीं माना जाता, क्योंकि इससे आपके घर की आर्थिक स्थिति बिगड़ सकती है और परिवार में भी मतभेद हो सकते हैं। इसलिए वास्तुशास्त्र कहता है कि टूटे हुए और चटके हुए बर्तनों को रसोई घर में बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए। चौथा, मंदिर। अक्सर लोग किचन में मंदिर स्थापित कर लेते हैं, लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार किचन में कभी भी मंदिर नहीं होना चाहिए। ऐसा करना अशुभ माना गया है। किचन में कई बार लहसुन, प्याज आदि का तामसिक भोजन बनता है, जिससे भगवान की मूर्ति या तस्वीर वहां रखी होने से घर में नकारात्मक ऊर्जा बढ़ती है। ऐसा करने से देवी देवता हमसे नाराज हो जाते हैं। पांचवा, दर्पण या शीशा। वास्तु के अनुसार रसोई में मिरर का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। रसोई में चूल्हा अग्निदेव का सूचक होता है और यदि दर्पण में अग्नि का प्रतिबिंब दिखाई देता है तो यह घर के नाश का कारण बन सकता है। इससे घर में आंतरिक कलह बनी रह सकती है और इससे हमारे घर की आर्थिक स्थिति भी बिगड़ सकती है। छठा, स्टोर रूम न बनाएं। कुछ लोगों की आदत होती है कि वो जो सामान इस्तेमाल नहीं करते उसे किचन में रख देते हैं। वास्तुशास्त्र में इसे सही नहीं माना जाता। ऐसा माना जाता है कि किचन में कबाड़ सामान बिल्कुल भी नहीं रखना चाहिए, इससे माँ अन्नपूर्णा नाराज हो सकती हैं। तो दोस्तों, आप भी इन छह सामानों को भूलकर भी किचन में ना रखें। तो दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी? यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। हमारे चैनल को भी SUBSCRIBE कीजिए। यदि आप हमें Facebook पर देख रहे हैं तो आप हमारे Facebook पेज को भी लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसी ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना।